Hey guys, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम एप्पल प्लांट के बारे में बात करेंगे। आप लोग अपने घर में आसानी से एक एप्पल प्लांट कैसे ग्रो करें और उसमें से ढेर सारे फल कैसे पाए, ये आप लोग देख सकते हो। ये grafted HRMN99 apple variety है जो कि हॉट क्लाइमेट और टेम्परेचर में आसानी से उग जाते हैं। तो ये एक ग्राफ्टेड प्लांट है जिसको मैंने डेढ़ सौ रुपये में हमारे लोकल नर्सरी से ख़रीदा है। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जो भी मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, पॉटिंग मिक्स के लिए मैंने लिया है 40% गार्डन सॉइल और 30% वर्मी कंपोस्ट। आप लोग काउडंग भी ले सकते हो अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट अवेलेबल नहीं है तो। उसके बाद हम लेंगे दो मुट्ठी सरसों खली पाउडर। ये पौधे को सभी मैक्रो माइक्रो न्यूट्रिशन प्रदान करता है। तो ये मैंने लिया है एक मुट्ठी और ये दो मुट्ठी सरसों खली। और उसके बाद हम लेंगे ये बोन मिल। ये आप लोग देख सकते हो, ये बोन मिल पाउडर। इसमें अच्छी मात्रा में ऑक्सीजन मिलते हैं एक पौधे को, तो बोन मिल पाउडर ज़रूरी है। एप्पल प्लांट के लिए बहुत ही ज़रूरी है बोन मिल पाउडर। तो अभी हम लेंगे ये सुपर फॉस्फेट पाउडर। ये सिंगल सुपर फॉस्फेट पाउडर है। आप लोगों को एक मुट्ठी single super phosphate powder potting mix में डालना है। ये मैंने डाल दिया है। उसके बाद हम 30% धान के छिलके डाल देंगे ताकि गमले में वाटर ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बना रहे। आप लोग कोकोपीट भी यूज़ कर सकते हो अगर आपके पास धान के छिलके नहीं हो। ये सब फंगिसाइड पाउडर है। मैंने नीम खली यूज़ नहीं किया है, इसीलिए थोड़ा सा सब पाउडर हम डाल लेंगे ताकि पौधे पर फंगस की अटैक ना हो। तो ये मैंने फंगिसाइड पाउडर डाल दिया है। आपको थोड़ा मात्रा में डालना है, ज़्यादा नहीं। अभी हम सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आपको अच्छी तरह से मिक्स करना है। मैंने ये 12 इंच का गमला लिया है। आप लोग अगर चाहो तो 15 या 20 इंच के गमले में ग्रो कर सकते हो। मैंने गमले के नीचे 4 होल कर दिए हैं ताकि गमले में पानी रुका ना रहे। अभी हम सब होल्स को छोटे पत्थर से कवर कर देंगे और उसके बाद हम ये जो रिवर सैंड है वो डाल लेंगे ताकि वाटर ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बना रहे। अभी मिट्टी को गमले में भर लेंगे।
तो उसके बाद पौधे को ग्रो बैग से निकाल लेंगे। आप लोगों को ध्यान से खोलना है ताकि पौधे का रूट डैमेज ना हो। एप्पल पौधे का रूट बहुत ही नाजुक होता है, टूट जाने से ये अच्छी तरह से ग्रो नहीं हो पाएगा, तो आपको ध्यान से खोल लेना है। थोड़ा सा मिट्टी को हम तोड़ लेंगे ताकि रूट जल्दी से ग्रो हो पाए गमले में। तो ये मैंने ध्यान से थोड़ा-थोड़ा मिट्टी तोड़ लिया है। तो अभी हम पौधे को गमले के सेंटर में लगा देंगे ताकि ये दिखने में सुंदर लगे। तो ये मैंने बिठा दिया है सेंटर पर। अभी हम मिट्टी डाल देंगे पौधे पर। तो गाइस, वाटरिंग करने के बाद हमें गमले को छांवदार जगह पर रख देंगे। उसके बाद फुल सनलाइट में रख देंगे। अगर पौधे के पत्ते पीले पड़ जाए या ड्राई हो जाए तो आप लोगों को एप्सम सॉल्ट एक चम्मच गमले में हर एक महीने के बाद यूज़ करना है। इसमें मैग्नीशियम होते हैं, पौधे के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होते हैं।
इसका नेक्स्ट वीडियो पार्ट टू में दिखाएंगे। फूल से लेकर फल बनने तक सारी जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे ताकि आप लोग भी घर में आसानी से एप्पल के पौधे उगा सको। तब तक आप लोग चैनल से जुड़े रहिए और अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Guys, thank you for watching my video.